सबको जय यीशु की। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, और एक नया विषय को लेकर मैं आपके सम्मुख आया हूँ। प्रभु को मैं धन्यवाद देता हूँ। प्रभु ने यह सौभाग्य प्रदान किया है कि उसका जीवित वचनों को पढ़ सकूँ, सुन सकूँ, सुना सकूँ और इसके द्वारा बहुत सारे आशीषों को प्राप्त करते हुए दूसरों को भी आशीषों को प्राप्त करने के एक संदर्भ प्रदान करने का सौभाग्य प्रभु ने मुझे दिया है। मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ। और आज का विषय है पृथ्वी के नमक। क्या मैं पृथ्वी का नमक हूँ? इस बात पर हम लोग विचार करेंगे। मत्ती का सुसमाचार अध्याय पाँच पद संख्या तेरह में प्रभु यीशु ने कहा, तुम पृथ्वी के नमक हो। और इस बात को लेकर प्रभु ने आगे क्या कहा? यदि नमक फीका पड़ जाए तो वह किससे नमकीन किया जाएगा? वह किसी काम का नहीं रह जाता, वह बाहर फेंका और मनुष्यों के पैरों तले रौंदा जाता है। तुम पृथ्वी के नमक हो, प्रभु कहता है। नमक का काम क्या है? वैसे हम साधारण रूप से नमक के दो चार पाँच आठ दस फायदे हम जानते होंगे। अगर हम गूगल में सर्च करेंगे नमक के बारे में, वहाँ पर हमें मिलेगा नमक लगभग लगभग चौदह हज़ार प्रकार से इस्तेमाल किया जाता है। अब हम इस बात को समझने की चेष्टा करें, प्रभु ने हम सबों को ये क्यों कहा कि तुम पृथ्वी के नमक हो। नमक का महत्व तब समझ में आता है, मान लो किसी ने बहुत मेहनत से दो तीन घंटे की मेहनत से पकवान बनाया हो, भोजन बनाया हो और उसमें नमक ना डाला गया हो, तो सारी मेहनत बेकार। The absence of salt is felt very much. The presence may not give that impression, but absence is always felt. तो जब नमक नहीं डाला गया, नमक का महत्व तब हमें समझ में आता है। थोड़ा सा नमक डाल दिया उस भोजन में ज़रूरत के अनुसार, और वहाँ पर डिफरेंस आया, फर्क आया, स्वाद आया, भोजन को अर्थदायक स्वादिष्ट बनाया। उसी प्रकार से प्रभु हम लोगों से क्या चाहता है, हम नमक के भांति जहाँ हम रहते हैं, जहाँ हम जीते हैं, जहाँ हम कार्य करते हैं, वहाँ नमक के भांति लोगों के जीवन में डिफरेंस लाने वाले हम सभी बने, फर्क लाने वाले हम सभी बने। ये हमारा कर्तव्य है। प्रभु यीशु ने क्या किया? प्रभु यीशु ने लोगों के जीवन में डिफरेंस लाया, फर्क लाया, परिवर्तन लाया। व्यभिचार में पकड़ी हुई स्त्री को प्रभु यीशु के पास घसीट कर लाया और वो सारे लोग प्रभु से कहने लगे, प्रभु मूसा की संहिता के अनुसार ऐसे स्त्रियों का पत्थर मार के मार देना चाहिए, आप क्या कहते हैं? प्रभु पहले चुप रहे, सारी बातों को सुनते रहे, समझते रहे, भूमि पर झुक के गिरते रहे। उनके बार बार आग्रह करने पर प्रभु ने कहा, तुम में जो निष्पाप हो वही सबसे पहला पत्थर मारे। अब कोई पत्थर नहीं मारता है, क्योंकि एक एक करके बात को सोचने लगे, मैं भी पापी हूँ, मैं भी पापी हूँ, मैं भी पापी हूँ। सभी इस बात का एहसास करते हुए एक एक करके खिसक गए वहाँ से। तब प्रभु यीशु मसीह वहाँ पर अकेले थे जो पत्थर मार सकते थे अपने वचन के अनुसार, क्योंकि प्रभु ने कहा जो निष्पाप है वही सबसे पहला पत्थर मारे। प्रभु निष्पाप थे, निष्कलंक थे, पत्थर मार सकते थे, लेकिन नहीं मारा। प्रभु ने इतना ही पूछा उससे, इतना ही कहा, जाओ दोबारा पाप मत करना। उस स्त्री को प्रभु ने ना ही डाउन किया, ना ही डांटा, ना ही फटकार लगाई, ना ही उसको धमकी दी, दोबारा ऐसा करोगे वैसा होगा, ऐसा होगा, कुछ नहीं कहा। प्रभु ने बड़े प्यार से इतना कहा, जाओ दोबारा पाप नहीं करना। प्यार भरे वो शब्द उस स्त्री के जीवन में परिवर्तन लाते हैं। प्रभु का व्यवहार परिवर्तन लाता उस स्त्री के जीवन में। एक डिफरेंस प्रभु ने उसके जीवन में किया। संभवतः उसके बाद उसने शायद पाप नहीं किया होगा। चाहे वो समारी स्त्री का उदाहरण लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः लोगों के साथ रह के दुनिया का सुख भोग करना चाहते थे, लेकिन उसको संतुष्ट नहीं, दुनिया में खो गई थी। प्रभु ने मुलाकात की, मुलाकात करते हुए धीरे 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 उसको ज़िंदगी के रहस्य को, ज़िंदगी के अहमियत को प्रभु ने सिखाया, समझाया, बताया। फर्क आया उनके जीवन में, परिवर्तन आया। चाहे ज़केउस हो, अन्य कोई भी हो, प्रभु ने जहाँ प्रभु गए, जिनसे प्रभु मिले, उन सबों के जीवन में डिफरेंस लाया, परिवर्तन लाया, फर्क लाया। और प्रभु इस उदाहरण के द्वारा क्या कहता है, तुम पृथ्वी के नमक हो, यानी कि हम सभी जहाँ रहते हैं, जहाँ जीते हैं, जहाँ कार्य करते हैं, वहाँ पर हम परिवर्तन लाने वाले लोग बने, एक डिफरेंस लाने वाले लोग बने। लोगों के जीवन में अर्थ, लोगों के जीवन को अर्थदायक बनाने में, लोगों के जीवन को सुंदर बनाने में हमारा भूमिका हो।
ये बात प्रभु कहता है। इसलिए प्रभु ने कहा तुम पृथ्वी के नमक हो, यदि नमक फीका पड़ जाए तो वह किससे नमकीन किया जाएगा? किसी चीज़ से नमकीन नहीं किया जाएगा। भले ही दिखाई देगा नमक के बांधती, लेकिन उसमें कोई नमक का तत्व नहीं है, वो बेकार है, बाहर फेंका जाएगा, पैरों तले रौंदा जाएगा। इसलिए प्रभु ने कहा यदि तुम फीके पड़ोगे तुम्हारे साथ भी ऐसा होगा, तुम बाहर फेंके जाओगे। बाहर कहाँ फेंके जाओगे? इस बात पर विचार करें। बाहर अंधकार में, यानी कि नरक में, यानी कि मेरे अंदर प्रभु के मूल्य नहीं है, प्रभु के सिद्धांत नहीं है, प्रभु के मूल्यों के अनुसार, सिद्धांत के अनुसार मैं नहीं जीता हूँ, प्रभु की बातों के अनुसार नहीं जीता हूँ, प्रभु के वचन के अनुसार नहीं जीता हूँ, प्रभु का अनुकरण करते हुए नहीं जीता हूँ, इसका विपरीत जीवन बिताता हूँ, तो मैं फीका पड़ चुका हूँ। तो ऐसे में मेरा जीवन पापमय जीवन होगा और ऐसे लोगों को बाहर फेंका जाएगा, अंधकार में, यानी कि नरक में डाल दिया जाएगा। इसलिए प्रभु का वचन हम सभी जब सुन रहे हैं, हम इस बात पर विचार करें, क्या मैं पृथ्वी का नमक हूं या मैं फीका पड़ चुका हूं या नमकीन का तत्व आज भी मेरे अंदर है? इस बात पर विचार करें। नमक का दूसरा फायदा, नमक प्रिजर्वेटिव है, बचा के रखने में। जैसे बहुत सारे लोग अचार बनाते हैं अलग-अलग प्रकार के, और नमक उसमें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं ताकि लंबे समय तक सुरक्षित रहे, खराब ना हो। जैसे लोग आम का अचार डालते हैं, कुछ लोग उससे पहले वो छोटी अमिया को नमक के पानी में डाल के रखते हैं, जिससे कि दो तीन चार पाँच छः सात साल या उससे भी ज़्यादा समय वो सुरक्षित रखे, खराब ना हो। प्रिजर्वेटिव के लिए, सुरक्षित रखने के लिए नमक महत्वपूर्ण है। प्रभु ने कहा तुम पृथ्वी के नमक हो। सबसे पहले काम मेरा यह होना चाहिए, मैं अपनी आत्मा को प्रिजर्व करके रखूं, सुरक्षित रखूं हर प्रकार के बुराइयों से, बुरी आदतों से, पापों से, पापमय कलंक से हम इस मेरी आत्मा को मैं बचा के रखूं। जब मेरे अंदर वो प्रभु के मूल्य सिद्धांतों भरी नमक का तत्व विद्यमान होगा, मैं ये कार्य करने में सक्षम हो जाऊंगा। अन्यथा अगर फीका पड़ जाऊंगा, मैं अपनी आत्मा को नहीं बचाऊंगा। ये जिम्मेदारी ना केवल मेरी है, मेरी आत्मा बचाने के लिए। प्रभु ने कहा तुम पृथ्वी के नमक हो, जिसके साथ तुम रहते हो, मिलते हो, उठते हो, बैठते हो, जो तुम्हारे अधीन है, उन सबों के जीवन को बचाने, बचाए रखने की जिम्मेदारी भी प्रभु ने हमें दी है। ये छोटी जिम्मेदारी नहीं, बहुत ही महान बड़ी जिम्मेदारी है। लोगों की आत्माओं को बचाना, कम से कम इतना हम तय कर लें, मेरे साथ रहने वाले, जीने वाले या कार्य करने वाले लोगों के लिए मैं इस बात को लेकर, उनके आत्माओं को बचाने की कार्य को लेकर मैं गंभीर हो जाऊं, सीरियस हो जाऊं और उसके लिए मेहनत करूं। एक दिन का काम नहीं, एक, एक थोड़े कम समय का काम नहीं है, लंबे हर दिन का काम है ये।
इसलिए नमक जैसे प्रिजर्व करता है उसी प्रकार से अपनी आत्मा को बचाएँ, दूसरे की आत्मा को बचाने का काम हम करते रहें। यह है नमक का काम। इसलिए प्रभु हमें कहता है तुम पृथ्वी के नमक हो। तीसरी बात, नमक कभी अपना घमंड नहीं दिखाता। जैसे नमक भोजन में, पकवान में डाल दिया गया हो, वो वहीं पर घुल जाता है, उसके बाद वो गया। उसके बाद दोबारा आप निकालने जाओगे नमक नहीं मिलेगा। नमक अपना अहंकार नहीं दिखाता, मेरे आने से ऐसा फर्क आया नहीं। नमक ऐसा कुछ नहीं करता। बड़ी अपनी जिम्मेदारी निभाई, अपना कर्तव्य निभाया, अपना काम निभाया और वहाँ से वो ओझल हुआ। प्रभु यीशु ने यही किया। प्रभु ने कभी वाह नहीं चाही। लोगों के जीवन में बड़े से बड़े अद्भुत से अद्भुत कार्य किए और वहाँ से प्रभु आगे निकल गए। प्रभु ने कभी ये नहीं देखा कौन मेरे लिए ताली बजा रहा। लाजरस को प्रभु ने जिंदा किया, प्रभु ने ये नहीं देखा कि कितने लोग तारीफ कर रहे हैं, शाबाशी दे रहे हैं। प्रभु इसके लिए नहीं रुके। हमें भी प्रभु क्या कहता है, एक ईसाई होने के नाते, प्रभु का अनुयायी होने के नाते, प्रभु के भक्त या शिष्य होने के नाते हमें प्रभु के इस गुण को अपनाना है। अपनी जिम्मेदारी, अपने कर्तव्य वह को भी निभाना और उसके बाद वाह लेने के लिए वहाँ पर नहीं रुकना। नमक के भांति हम कार्य करें। नमक भोजन में डाला गया, अपना कर्तव्य हो गया, वो घुल गया, उसके बाद वो अपना अस्तित्व को वहाँ पर नहीं दिखाता कि मैं, मैंने किया, कोई घमंड वहाँ पर नहीं। तो प्रभु हमें कहता तुम पृथ्वी के नमक को इस प्रकार का जीवन व्यतीत करो, कार्य करो, सेवा करो, मेहनत करो, परिश्रम करो, बाकी ईश्वर पर छोड़ो। कोई तारीफ, इंसान की तारीफ वाह लेने के लिए मत रहो, जैसे शास्त्री फरीसी किया करते थे। नमक का और एक फायदा यह है कि नमक कभी पक्षपात नहीं करता। नमक कभी पक्षपात नहीं करता। मैं मीट के पकवान में बहुत ज़्यादा गुल मिलूंगा, सब्जी में ज़्यादा गुल नहीं मिलूंगा, दाल में नहीं जाऊंगा या चावल में मैं घुसूंगा नहीं। नमक अपना काम करता, सबके साथ मिलजुल कर, घुल मिल कर नमक अपना कर्तव्य पूरा करता है। तो हम सबों को चाहिए, प्रभु, प्रभु ने इसलिए कहा तुम पृथ्वी के नमक को हर प्रकार के लोगों से, अलग अलग प्रकार के लोग हैं, अलग अलग जाति मत के लोग हैं, अलग अलग प्रकार के, ए, विश्वास करने वाले लोग हैं, सबके साथ हम घुल मिलें, मिलें जुलें, भाईचारा प्यार मोहब्बत बनाए रखें, पक्षपात ना करें। जिस प्रकार से नमक पक्षपात नहीं करता, भेदभाव नहीं करता, ऊंच नीच की मैं बड़ा हूं तुम छोटा हो, ऐसा कोई धारणा, ऐसी कोई भावना नहीं है। वैसे ही प्रभु यीशु ने कभी किसी के साथ पक्षपात नहीं किया, भेदभाव नहीं किया, ऊंच नीच की बात नहीं रखी।
प्रभु ने जो सत्य था सत्य सामने जरूर बोला कठोर शब्दों से, लेकिन कभी पक्षपात प्रभु ने नहीं किया। तो नमक इस प्रकार से हम देखते हैं सबके साथ घुल मिलता है, बराबर, कोई ज़्यादा कोई कम ऐसा नहीं है। इस प्रकार से नमक के बारे में मनन चिंतन करते हुए हम बहुत सारी बातों को हम सीख सकते हैं। मान लो नमक आपके पास है, इस्तेमाल नहीं किया तो उससे क्या लाभ? कोई लाभ नहीं। यानी कि अगर मैं ये सोचूं ये मेरा काम नहीं है, मेरी जिम्मेदारी नहीं, मैं क्यों जाऊं, मैं क्यों रिस्क लूं, मैं, मुझे क्या पड़ी है और मैं अपनी जगह पर बैठा रहूं, वो नमक इस्तेमाल नहीं हुआ, किसी के साथ मिला नहीं, तो कोई फायदा नहीं। यानी कि आलस्यपन, आलस्यपन का जीवन हम ना बिताएं। प्रभु यीशु ने कभी आलस्यपन नहीं बिताया। प्रभु हमेशा कार्यों में रहे, मेहनत में रहे, परिश्रम में रहे, लोगों को आगे बढ़ाने में, उत्थान करने में, उठाने में, उनको इस काम में रहे। तो हम आलस्यपन अपने जीवन में ना आने दें। नमक अगर डिब्बे में बांध के रखा वो किसी काम का नहीं है, नमक है उसके अंदर, आलस्यपन हमारे अंदर ऐसी बातें ना हो। इसलिए प्रभु हमें कहता तुम पृथ्वी के नमक हो, लोगों के जीवन में फर्क लाने वाले व्यक्ति हो, लोगों के जीवन में डिफरेंस लाने वाले व्यक्ति हो, उनके जीवन का अर्थदायक बनाने वाले व्यक्ति हो, स्वादिष्ट बनाने वाले व्यक्ति हो। फीके मत पड़ो। कई बार हम लोग फीके पड़ जाते हैं। मान लो चर्च में बड़े लोग हैं और उनके बीच में छोटे बच्चे भी हैं, चर्च में बैठ के बातचीत करते हैं या प्रार्थना में बाधा डालते हैं वो किसी प्रकार से, बड़े लोग चुपचाप रहते हैं। वो ये भी नहीं कहते हैं बेटा ये का, काम ठीक नहीं है, प्रार्थना का जगह है, प्रार्थना में लगो, नहीं कहेंगे, फीके पड़े हैं। और ये, ये बात मैंने बहुत जगह पर देखी है। मुझे पता नहीं लोग डरते क्यों हैं। नमक है तो नमक का काम होना चाहिए, फीके पड़े तो क्या फायदा, पैरों तले रौंदो जाओगे। इंसान से तो डरने से कोई फायदा नहीं, डरो उससे, उससे डरे हैं। इसलिए भाइयों बहनों, इस सुंदर छोटे से प्रभु के वचन के द्वारा प्रभु हम सबों को इस बात पर विचार करने के लिए बुलाता है, तुम पृथ्वी के नमक हो, यानी कि तुम जिम्मेदार व्यक्ति हो, तुम महत्वपूर्ण व्यक्ति हो। जैसे नमक बहुत ही महत्वपूर्ण है, तुम महत्वपूर्ण व्यक्ति हो, तुम मूल्यवान व्यक्ति हो। नमक प्रेशियस है एक प्रकार से, नमक नहीं डाला गया तो सब बेकार। तुम प्रेशियस हो, तुम मूल्यवान हो।
इसलिए प्रभु चाहता है कि हम उसी के अनुरूप जीवन बिताएं। इस सिद्धांतों के अंतर्गत, इन मूल्यों के अंतर्गत हम एक सुंदर जीवन बिताएं, प्रभु ये चाहते हैं। इसलिए प्रभु ने कहा तुम पृथ्वी के लिए जिम्मेदार व्यक्ति हो, दूसरों के लिए जिम्मेदार व्यक्ति हो, अपनी जिम्मेदारी बाखूबी निभाओ, अपना कर्तव्य भलीभांति निभाओ, भलीभांति करो। हम कितनी बार इस बात पर ध्यान नहीं देते, यूँ ही जिंदगी जीते हैं। जिंदगी बहुत सुंदर तरीके से हमें जीने की आवश्यकता है। इसलिए प्रभु अपने वचनों के द्वारा हम सबको बताता है, यदि तुम फीके पड़ जाओगे तो पैरन तले रौंद हो जाओगे, यानी बाहर फेंक दिया जाओगे, यानी कि नरक में डाले जाओगे, जहाँ कभी आग नहीं बुझती। अगर हम नमक के तत्व को बल-, बनाए रखें हमारे अंदर, वो विश्वास की ज्योति जलाए रखें, तो निश्चित रूप से हम अपनी आत्मा को बचाएँगे, दूसरों की आत्मा को बचाएँगे और हम स्वर्ग राज्य में अनंत जीवन का सुख भोगेंगे। नमक का और एक प्रयोग ये है, ये सभी लोग सभी जगह पर, चाहे वो कोई भी हो, कोई जात का धर्म का कहीं रहने वाला, हर जगह के लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। यानी कि मैं जहाँ पर भी हूँ, कोई भी देश में, कोई भी वेश में, कहीं पर भी रहूँ, मैं प्रभु का सेवक बन के रहूँ, प्रभु के मूल्यों को, सिद्धांतों को धारण किए हुए रहूँ। मेरा जीवन जहाँ भी रहेगा, जहाँ भी मैं जीवन बिताऊं, वहाँ पर मैं प्रभु के अनुयायी बन के रहूँ, प्रभु की दिया बन के रहूँ, प्रभु की गवाह बन के रहूँ, प्रभु के साक्षी बन के रहूँ। ये बात प्रभु हमें बताता है। यानी कि नमक जिस प्रकार से हर जगह, हर लोग, हर वर्ग, हर समुदाय, सब जगह यूनिवर्सली इस्तेमाल किया जाता है, वैसे ही मैं इस पृथ्वी पर मैं नमक के भांति हूँ। मैं जहाँ भी रहूँगा वहाँ पर वहाँ के लोगों को अर्थदायक जीवन बिताने में, उनको, उनके आत्मा को बचाने में मेरा योगदान होना आवश्यक है। ये बात प्रभु हमें सिखाता है, ये कहते हुए तुम पृथ्वी के नमक हो। नमक अगर जहाँ इस्तेमाल किया वहाँ पर अगर गलेगा नहीं, if salt is not melted then it is not of any use. नमक अगर गला नहीं है, नमक डाल दिया आपने कोई भी पकवान में, भोजन में नमक डाल दिया, वैसे के वैसे रह गया, वो कोई फायदेमंद नहीं है। यानी कि मैं अपने जीवन में सैक्रिफाइस नहीं करता हूँ, त्याग तपस्या नहीं करता हूँ, मैं अपने को तोड़ने के लिए, गलाने के लिए तैयार नहीं हूँ, कष्ट उठाने के लिए तैयार नहीं हूँ, त्याग करने के लिए तैयार नहीं हूं, तो मैं दूसरों के लिए लाभदायक नहीं हो सकता हूं। नमक के भांति मुझे गलना होगा, उसमें मिलना होगा, मेरा अस्तित्व को खोना होगा, तब जाके मैं दूसरों के लिए लाभदायक हो सकता हूं। इसलिए प्रभु ने कहा तुम पृथ्वी के नमक हो। बहुत बड़ी जिम्मेदारी प्रभु ने हमें दी है। इस प्रकार से हम आगे और मनन चिंतन करें, नमक के और क्या फायदे हो सकते हैं। बहुत जगहों पर हम देखते हैं नमक दुकान से बाहर रखते हैं। इन दोनों में मैं यहाँ पर नहीं देखा हूँ, लेकिन कुछ साल पहले हम देखते थे नमक दुकान से बाहर ही चट्टा लगा के रखते थे, कोई उसको चोरी नहीं करता था। यानी कि आपके अंदर कितने भी अच्छे गुण हैं, अच्छी बातें हैं, अच्छे सोच विचार हैं, अच्छे आदतें हैं, दुनिया का कोई व्यक्ति चोरी नहीं कर सकता। आपका वर्थ आपके पास ही रहेगा और उसको आपको बांटना है, लोगों के साथ बांटना है। आपके उस खूबी, आपके वो टैलेंट्स, आपके वरदान जब आप बांटोगे, इस्तेमाल करोगे, दूसरों के साथ शेयर करोगे, तब आप प्रभु की महिमा करोगे। इस प्रकार से नमक के बहुत सारे फायदों पर हमने मनन चिंतन किया। और एक छोटा सा फायदा, आजकल वो टीवी में ऐड आता है, पूछते हैं क्या आपके पेस्ट में नमक है? वो क्यों कहते हैं? दांत दर्द में नमक इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि नमक एक प्रकार के मेडिसिनल यूज में भी इस्तेमाल किया जाते हैं। तो हम, प्रभु ने कहा तुम पृथ्वी के नमक हो, यानी कि हम दूसरों के जीवन में चोट है, दुख है, पीड़ा है, दर्द है, परेशानी है, अगर मैं उनके साथ जाके बैठूं, उनकी बातों को सुनूं, उनके लिए प्रार्थना करूं, राहत के चार शब्द बताऊं, प्रभु का वचन सुनाऊं, तो उनका दर्द दूर हो जाएगा, उनकी तकलीफ दूर हो जाएगी। तो इसलिए प्रभु ने कहा तुम पृथ्वी के नमक हो। इस प्रकार से हम देखते हैं नमक सारे वॉर्म्स को, इंसेक्ट्स को मारने में सक्षम है। यानी कि कोई भी बुराई, बुरे तत्व, बुरे आदत हमारे अंदर आएंगी, अगर हमारा अंदर वो नमकीन का तत्व बना हुआ है, प्रभु का वचन, प्रभु के मूल्य सिद्धांत जिंदा है हमारे अंदर, बुराई हमारे अंदर नहीं आ सकती। हमारे अंदर नमक बना रहेगा, इसको मार देगा, बाकी बुरे तत्वों को, बुरे शक्तियों को दूर रखेगा, नाश करेगा। इसलिए हमारे अंदर नमक बना रहे, हम पृथ्वी के नमक हैं, इस बात को हम हमेशा याद रखें और इसके अनुसार हम कार्य करें और प्रभु की महिमा करें।
आज के दिन में प्रभु ने अपने वचनों के द्वारा हम सबों से बातें की हैं। भाइयों बहनों, आइए हम इस वक्त प्रभु से प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के दिन के लिए, आपके जीवंत वचनों के लिए। प्रभु, आपने हम सबों के एक छोटे से नमक के उदाहरण के द्वारा हमारे जीवन के महत्व को, हमारे जीवन की महानता को, हमारे जिम्मेदारियों को, हमारे कर्तव्यों को आपने हम सबों के सम्मुख रखते हुए हमें सिखाया, बताया, समझाया। हम आपको धन्यवाद देते हैं। प्रभु, अक्सर हम लोग इस बात पर ध्यान नहीं देते। आज के दिन में आपने हमारी आंखें खोल दी हैं प्रभु, अपने वचनों के द्वारा हम सबों को स्पर्श किया है। नमक जिस प्रकार से परिवर्तन लाता है, डिफरेंस लाता है, फ़र्क लाता है, स्वाद लाता है, वैसे ही हमें भी अपने जीवन में दूसरों के साथ व्यवहार करने की आवश्यकता है। आप हमें सिखाते हैं प्रभु। आज के दिन में आपके वचन के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति सामर्थ्य हमें प्रदान कर, जिससे कि प्रभु ना केवल हम अपने आत्मा को बचाएं, दूसरों को आत्मा को बचाने का कार्य हम सभी कर सकें। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।